90% इंडियंस को iron deficiency anemia है। तो ये होता क्या है? हमारी बॉडी में सभी ऑर्गन्स को काम करने के लिए ऑक्सीजन की नीड होती है और ये ऑक्सीजन उनको हमारे ब्लड से मिलती है। हमारे ब्लड में रेड ब्लड सेल्स होते हैं और वो रेड ब्लड सेल्स के अंदर हीमोग्लोबिन होती है जो ऑक्सीजन को कैरी करती है और अलग अलग ऑर्गन्स के पास पहुंचाती है, और फिर वो ऑर्गन्स उस ऑक्सीजन को लेके अपना अपना फंक्शन परफॉर्म करते हैं। अगर हमारा आरबीसी काउंट कम हो जाए या हमारा हीमोग्लोबिन कम हो जाए या हमारा ब्लड जितनी normal amount of oxygen carry करता है उसे कम कैरी करने लग जाए तो उसको हम अनीमिया बोलते हैं। अब इस नाम में दूसरी चीज़ है iron deficiency anemia, मतलब आयरन की कमी की वजह से जो अनीमिया हुआ हो उसको हम बोलते हैं iron deficiency anemia. तो जैसा मैंने आपको बताया कि हमारे रेड ब्लड सेल में जो ऑक्सीजन कैरी करता है हीमोग्लोबिन होती है, तो अब हम देखते हैं वो हीमोग्लोबिन हीम और ग्लोबिन की मिलके बनी होती है और उस हीम में हमारे पास आयरन और प्रोटोपोरफायरिन होता है। तो अगर आयरन की कमी हो जाएगी तो हीम की कमी हो जाएगी, और अगर हीम की कमी हो जाएगी तो हीमोग्लोबिन की कमी हो जाएगी, और हीमोग्लोबिन कम होने की वजह से हमारा ब्लड जितनी नॉर्मल ऑक्सीजन कैरी कर पाता है वो कैरी नहीं कर पाएगा और ऑर्गन्स तक कम ऑक्सीजन पहुंचेगी। अब हम बात करते हैं आयरन की। तो होता क्या है कि हम जो खाना खाते हैं उसमें हमारे पास दो फॉर्म्स में आयरन आता है, एक Fe2+ और एक Fe3+। और हमारे स्टमक में जो एसिड सिक्रीट होता है HCl, वो Fe3+ को Fe2+ में कन्वर्ट कर देता है और हमारे स्टमक से ये Fe2+ ही एब्जॉर्ब हो पाता है, Fe3+ हमारे स्टमक से एब्जॉर्ब नहीं हो पाता। Iron deficiency anemia generally infants में देखने को मिलता है क्योंकि जो ब्रेस्ट मिल्क पीते हैं उस ब्रेस्ट मिल्क में आयरन की कमी होती है। दूसरा, प्रेगनेंसी में फीमेल्स को ज़्यादा आयरन की नीड होती है क्योंकि उनके अंदर एक बेबी डेवलप हो रहा होता है, तो उनमें भी iron deficiency anemia काफ़ी कॉमन है। तीसरा, जिन लोगों में स्टमक की सर्जरी हुई होती है तो उनमें HCl produce नहीं होता, और क्योंकि HCl produce नहीं होता तो Fe3+ Fe2+ में कन्वर्ट नहीं हो पाता, तो मेजोरिटी ऑफ आयरन एब्जॉर्ब नहीं हो पाता, उनमें भी iron deficiency anemia देखने को मिलता है। और आखिरी, जिन लोगों को हुकवर्म इन्फेक्शंस होते हैं, जैसे कि जिनके इंटेस्टाइन में हुकवर्म्स होते हैं, वर्म्स होते हैं, उनमें भी ये कॉमन है क्योंकि वो हमारे ब्लड को सक कर लेते हैं, तो इस वजह से हमारे ब्लड का और आयरन का लॉस हो जाता है। इसमें पेशेंट के नेल्स स्पून जैसे हो जाते हैं और कभी कभार बच्चों में तो ये इतना सीवियर हो जाता है कि बच्चों को जो दिखता है वो वही खाने लग जाते हैं। और ऐसे कंटेंट के लिए अभी के अभी इस चैनल को सब्सक्राइब करो, इस वीडियो को लाइक करो और अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करो।